नमस्कार, स्वागत है आपका Voice of Transport में। मैं ब्रजेश ओझा एक बार फिर हाजिर हूं आपके सामने Transport के किसी नए मुद्दे पर बातचीत के लिए। आज हम बात करेंगे panic बटन और परिवहन जगत के उन समस्याओं के बारे में जिससे दिल्ली एन सी आर के जो ट्रांसपोर्टर हैं वो बहुत परेशान थे। जी हाँ, बात panic बटन और jhuljhuli की। panic बटन पर बड़ी राहत मिल गई है। खबर ये आ रही है कि एक अप्रैल से जिन वाहनों पर panic बटन नहीं लगाया जाएगा, जिसकी वजह से दिल्ली एन सी आर के सभी टैक्सी या फिर पैसेंजर व्हीकल्स जो ऑपरेटर्स थे वो परेशान थे, Transport जगत से जुड़े लोग परेशान थे, उनको एक बड़ी खबर आ रही है, एक अप्रैल से पुराने वाहनों में panic बटन नहीं लगेगा। ये बड़ी खुशखबरी टैक्सी ऑपरेटर्स की तरह के लिए है। ये बड़ी खुशखबरी पैसेंजर ऑपरे पैसेंजर जो व्हीकल चलाने वाले ऑपरेटर्स हैं या चलवाने वाले जो ऑपरेटर्स हैं उनके लिए है, क्योंकि एक अप्रैल से panic बटन की जो बाध्यता थी वो खत्म कर दी गई है, जिसमें आपके ग्रामीण ग्रामीण सेवा, आपकी टैक्सियां और आपके जो ट्रैवलर है वो सभी आ रहे थे, जिनको ये कंपलसरी था कि सभी वाहनों पे लगना है, ऐसा प्रावधान था। लेकिन अब उस आदेश को टाल दिया गया है कुछ समय के लिए। कब तक टला है और कब लगाया जाएगा या नहीं लगाया जाएगा, इस संबंध में बात करने के लिए हमारे संवाददाता ने राय ली दिल्ली एन सी आर में जो काम करने वाले Transport एसोसिएशन है उनके पदाधिकारियों से। आइए सबसे पहले बात करते हैं और जानते हैं कि क्या कहा, इस संबंध में क्या कहना है राजधानी परिवहन पंचायत के अध्यक्ष Inderjeet Singh का।
बीस मार्च को हमारी परिवहन विभाग में बैठक हुई संयुक्त संघर्ष समिति की, जिसमें हमारे कई साथी शामिल हुए और उसके मिनट्स भी बने हैं और उसमें ये तय किया गया कि ये जो panic बटन है इसका समाधान हिम्मत ऐप है और दिल्ली सरकार व दिल्ली पुलिस के पास कोई इसकी व्यवस्था नहीं है कि इसको चेक किया जाए। और अभी क्योंकि मंत्रालय कोई काम नहीं कर रहा, ना केंद्र ना राज्य का, तो इसको हमने तेईस मई तक तो टाल दिया है। परंतु उसके बाद दोबारा हमारी मीटिंग हुई तो बाईस तारीख को, बीस के बाद में, तो उस मीटिंग के अंदर हमने इसको पूर्णतः ख़त्म कर दिया है। अब panic बटन पुरानी गाड़ी में नहीं लगेगा, ये सिर्फ नई गाड़ी में ही लगकर आएगा, वो भी मैन्युफैक्चर लगाएगा। ये आदेश हमारे मिनट में हमें मिल गए हैं। तो कई तरह की भ्रांतियां मार्केट में चलती हैं, कोई कहता है ये कर दिया वो कर दिया, तो ये हमारे पास मिनट हैं और बीस मार्च को इसका फैसला हो गया था। आधिकारिक घोषणा कल कर दी गई। तो कल सुबह कमिश्नर ऑफिस से फ़ोन आया था, उन्होंने कहा था कि आपका जो काम था वो हो गया है। और दूसरा आपको खुशखबरी और दे दें कि ऑल इंडिया टूरिस्ट परमिट गाड़ियों का जो आदेश है वो भी आपको मंगलवार तक मिल जाएगा, क्योंकि वो गाड़ियाँ भी आपको मंगलवार से शायद यहीं पास होनी शुरू हो जाएंगी। क्योंकि panic बटन सत्रह हज़ार रुपये का था और जो कि बहुत महंगा था और आप पहले भी गाड़ियों में लगा हुआ है, तो हम नहीं चाहते थे कि वो गाड़ी में दोबारा लगे और इस बात से प्रशासन ने हमारी बात को माना है और स्वीकार किया है। वहीं अगर jhuljhuli की बात करें तो आज के समय आप देखें कि एक प्राइवेट कंपनी को फायदा पहुंचाने के लिए ये कार्रवाई चल रही थी। आनन फानन में लिया गया ये फैसला था। उस फैसले के लिए जब हमने उनको अवगत कराया, हमारे एक मित्र की गाड़ी की तेईस रुपये फीस कटा के अपॉइंटमेंट ली गई, अट्ठाईस फरवरी को उसने कराई, तेरह तारीख उसको डेट मिली मार्च की, वो तेरह मार्च को गया तो उसको ये कह के वापस कर दिया कि भाई आपकी गाड़ी को हम नौ साल का परमिट नहीं दे सकते, जबकि उसके पास दो हज़ार बीस तक का परमिट था। हमने अधिकारियों से बात करी, मीटिंग के अंदर बात हुई तो उन्होंने कहा कि नहीं आपको परमिट मिलेगा, परंतु विभाग की निकम्मापन कह लो या कोई आपस में तालमेल ना कहो तो उस गाड़ी को दोबारा सत्तावन सौ सत्तर रुपए की पर्ची कटवानी पड़ी। यह बातें लेकर दोबारा हमने स्पेशल कमिश्नर साहब से बात करी तो जब बात करी हमारी पूरी टीम साथ गई, उसमें काफ़ी यूनियन थी, ऑटो की भी थी, टैक्सी की भी थी, टूरिस्ट की भी थी, साउथ दिल्ली से भी थी और बस वाले भी थे, ग्रामीण सेवा वाले थे। उसमें यह तय हुआ कि भाई आपको अभी तुरंत जो राहत देते हैं, नेक्स्ट वीक से तीन तारीख से आपकी गाड़ियां होपफुली बुराड़ी वापस आ जाएंगी। तो ये एक बहुत बड़ा आपके लिए फायदे की बात है कि आपको panic बटन से राहत मिल गई जो सत्रह हजार रुपये का था। अभी दूसरा हो गया, आपको गाड़ी यहाँ आ जाएंगी, इसमें अपॉइंटमेंट लेनी पड़ेगी, आपकी गाड़ी पहले की भांति पास होगी। दूसरा इसमें एक और हमारा मुद्दा चल रहा है जो सबसे बड़ा और चिंतित मुद्दा है, जो हर बार थर्ड पार्टी इंश्योरेंस है। दोस्तों आपका सहयोग इस तरह प्यार मिलता रहेगा तो आपको वादा करते हैं कि जो हर बार थर्ड पार्टी प्रीमियम बढ़ता है और इंश्योरेंस बढ़ती है उसमें भी निजात मिलने वाली है।
तो आपने देखा Inderjeet Singh ने बताया कि किस तरह से राहत मिली है jhuljhuli और टैक्सी यूनिट्स में आ, काम करने वाले जो ऑपरेटर्स हैं या ड्राइवर्स हैं या चालक हैं उनको। तो एक बड़ी समस्या थी जिसकी वजह से बीते कई कई दिनों से बीते का, बीते काफी दिनों से सड़कों पर ये ड्राइवर्स और जो टैक्सी यूनियंस हैं या पैसेंजर व्हीकल्स की यूनियंस हैं लगातार प्रोटेस्ट कर रही थी, धरना प्रदर्शन कर रही थी, लगातार बैठकें कर रही थी परिवहन विभाग के अंदर, जिसके जिससे बड़ी राहत मिले और इन पुराने वाहन मालिकों को राहत मिले। और जो panic बटन जैसी सत्रह हजार रुपए की महंगी चीज है या महंगी बटन है जिससे जो परिवहन विभाग लगवा रहा था, ये बाध्य कर रहा था, उससे इनको राहत मिली। नए वाहनों पर लगेगा लेकिन पुराने वाहनों पर अब बड़ी राहत मिली है। आइए इस संबंध में हम आपको दूसरी राय देते हैं। वाहिद बाबा खान, क्या कहना है? वाहिद बाबा खान है state coordinator of auto taxi driver of Delhi Pradesh. इनसे बात करते हैं, इनको देखते हैं और कि इन्होंने क्या कहा और इस संबंध में इनका क्या कहना है।
इस हफ्ते हमारे जॉइंट एक्शन कमेटी की मीटिंग हुई स्पेशल कमिश्नर के के दहिया से, जिसमें दिल्ली के प्रमुख हमारे यूनियंस थी जिन्होंने जॉइंट एक्शन कमेटी बनाई है।
सबसे पहले हमें जो राहत मिली है panic बटन के लिए, panic बटन के लिए जितने भी चालक हमारे परेशान हो रहे थे कि एक अप्रैल से हमारी गाड़ियां पास नहीं होगी, हमारी ज्वाइंट एक्शन कमेटी से कमेटी के द्वारा स्पेशल कमिश्नर के के दहिया के साथ बात हुई है, जिसमें उन्हें हमारे सारी बातें सुन के उसमें पूरा आश्वासन दिया कि आपको कोई panic बटन नहीं लगेगा, जितने भी पुरानी गाड़ियां हैं पुरानी गाड़ियों में कोई panic बटन नहीं लगेगा, आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, आप किसी के बहकावे में नहीं आ जाइए कि आपका panic बटन लगना है। हमारी खुद ज्वाइंट एक्शन कमेटी की मीटिंग हुई है जिसमें के के दहिया स्पेशल कमिश्नर के साथ बात हुई है, आपको कोई panic बटन नहीं लगना है। दूसरा, जो हमारे Jhuljhuli में जो गाड़ियां पास होती हैं डी एल वाई, तो जो उनके फीस वहां कटती थी, फिर अगर दोबारा जाना पड़ता था उनको डबल चार्ज लेते थे, उस उसमें भी हमारी सारी बातें हुई हैं। वो भी के के दहिया साहब के साथ उनका हम धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया अदा कर रहे हैं, उन्होंने उसमें भी राहत दी, वो भी नहीं होगा। और तीसरा तीसरा जो आपका हर साल थर्ड पार्टी इंश्योरेंस बढ़ता है, तो उसके लिए हमने बात की है, उसमें भी हमें कामयाबी मिल सकती है अगर इसी तरीके से आप लोगों का हमें साथ मिलेगा, ज्वाइंट एक्शन कमेटी इसी तरीके से काम करेगी दिल और दिमाग से और चालकों के हित हित के लिए, तो हमें उसमें भी कामयाबी मिलेगी। आपको आगे से थर्ड पार्टी इंश्योरेंस में कुछ नहीं बढ़ोतरी हो जाएगी। हो सकता हमारी मांग यह है कि उसमें कमी की जाए, आपका साथ रहेगा, उसमें भी हमारा उसमें भी हमें कमी मिल सकती है। जय हिंद, जय भारत।
तो आपने देखा राजधानी परिवहन पंचायत के अध्यक्ष Inderjeet Singh और वाहिद बाबा खान ने क्या कहा इस पूरे संबंध में। Voice of Transport पे ये खबर आप सभी के लिए एक अच्छी खबर के रूप में आप कह सकते हैं कि अगला महीना शुरू होने से पहले जो Transport जगत से जुड़े हुए लोग हैं उनके लिए एक बड़ी खबर है। panic बटन का panic और Jhuljhuli का जो जाल था वो खत्म हो गया है। पैसेंजर व्हीकल के लोगों को बड़ी राहत मिली है। हम फिर हाजिर होंगे किसी नए मुद्दे पर। जब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार।